हेलो बच्चों, welcome to our online channel, myself Sahil. आज हम अपना नेक्स्ट लेक्चर स्टार्ट कर रहे हैं, नेक्स्ट टॉपिक। देखो जो लास्ट टाइम हमने टॉपिक किया था, आज उसके कुछ क्वेश्चंस करते हैं। जो हम स्टिचोमेट्री पढ़ रहे थे लास्ट टाइम, तो देखो उसके कुछ क्वेश्चन टाइप के रहते हैं, आज हम वो ट्राई करते हैं। देखो स्टेटमेंट में वो हमारे को ये कह रहा है, उसने हमारे को क्वेश्चन दे रखा है और क्वेश्चन में वो ये कह रहा है what volume, what volume of oxygen at STP is required, what volume of oxygen at STP is required to affect complete combustion, complete combustion of 200 centimeter cube of acetylene C2H2, जिसको आप इथाइन भी कहते थे। टेंथ में आपने नोमेनक्लेचर पढ़ा होगा, एसिटिलीन का मतलब है ethyne. And what would be, what would be the volume of CO2 formed। और कह रहा है कि ये बताओ कि कितना जो CO2 है वो बनेगा। अब देखो कंबशन की रिएक्शन है, तो पहले हम क्या करते हैं, हम रिएक्शन लिखते हैं C2H2। Combustion कल भी हमने पढ़ा था, burning in presence of oxygen. देखो कंबशन का प्रोडक्ट कैसे बनाते हैं। कंबशन के प्रोडक्ट में आपने एक चीज का ध्यान रखना है कि जितने हाइड्रोजन हैं उसके हाफ वाटर बनेंगे। कितने हाइड्रोजन है, दो, तो यहाँ पे एक वाटर मॉलिक्यूल बनेगा। ठीक है भाई। इसके बाद जितने कार्बन है उतने CO2। तो चाहे आप ये लिख सकते हो साइड में कि after combustion, after combustion number of CO2 is equal to number of carbon in reactant. Reactant के अंदर जितने कार्बन होंगे उतने ही क्या बनेंगे, CO2 बनेंगे। और number of water, number of water जो है वो इक्वल आएंगे नम one by two of, one by two of number of water molecule. तो ये कंबशन रिएक्शन के प्रोडक्ट होते हैं। तो अब देखो कंबशन जब आप इसका कर रहे हैं तो यहाँ कितने कार्बन हैं, दो, तो इसका मतलब है कि CO2 कितने बनेंगे, दो CO2 बनेंगे। वो हाइड्रोजन कितने हैं, दो, तो देखो नंबर ऑफ वाटर किसके इक्वल है, half of number of water, number of half of hydrogen atom आएगा, सॉरी हाइड्रोजन एटम्स। तो अब इस केस के अंदर यहाँ पे हाइड्रोजन कितने हैं, टू है, तो वाटर कितना बनेगा, एक बनेगा। अब <clears throat> ये मॉलिक्यूल तो बैलेंस हो गया। अब हमने क्या करना है, ऑक्सीजन को बराबर करना है दोनों साइड। अब देखो, अब CO2 में इन वन CO2 oxygen कितने हैं, दो हैं, ठीक है, लेकिन CO2 कितने हैं, दो हैं, तो टोटल ऑक्सीजन कितने हो जाएंगे, चार। तो CO2 में ऑक्सीजन कितने हैं, चार हैं, एक वाटर मॉलिक्यूल है तो एक ऑक्सीजन यहाँ पे है, तो टोटल ऑक्सीजन कितने हो गए, फाइव। तो अब पांच ऑक्सीजन इस साइड लाने के लिए, क्योंकि देखो ऑक्सीजन रहता है O2 की फॉर्म में, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, फाइव बाय टू, क्योंकि देखो एक में दो हैं तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा क्या आखिरी में, पांच ऑक्सीजन। तो भाई ये हमारे पास बैलेंस रिएक्शन है, this is the balanced chemical reaction. अब इसके बाद अब अपने क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम। तो देखो क्वेश्चन में वो हमारे को ये कह रहा है कि what volume of oxygen at STP is required. तो मतलब वो पूछ रहा है कि इसका कितना वॉल्यूम जो है वो रिक्वायर्ड है, ठीक है, to affect complete combustion of 200 centimetre cube of acetylene. इसका वॉल्यूम कितना दे रखा है, 200 centimetre cube. And what is the volume of CO2 formed, तो CO2 कितना बनेगा। अब पहले क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए बिल्कुल जो लास्ट टाइम हमने शुरू किया था, हम क्या करेंगे, इसकी स्टिचोमेट्री लिखेंगे, मतलब हमें ऑक्सीजन का वॉल्यूम चाहिए कि कितना आएगा। तो देखो इसके आगे नंबर क्या है, वन, तो इसका मतलब क्या है कि इसका एक mole, one mole of CO2। इसके बाद यहां आ जाओ, इसके आगे नंबर क्या है, फाइव बाई टू, तो five by two mole of oxygen. अब इसके बाद यहां पे आ जाओ, Two mole of CO2, दो मोल किसके, CO2 के। आगे क्या है, एक, तो क्या आएगा फिर एक मोल किसका, वन मोल ऑफ वाटर। तो ये तो बन गई हमारे पास स्टोइचियोमेट्री। अब इसको अमाउंट की स्टोइचियोमेट्री में कन्वर्ट करें तो देखो, देखो ये सेंटीमीटर क्यूब दे रखा है तो ये गैस होगी, ये भी गैस है, ठीक है, CO2 भी गैस होती है। तो अब इस केस के अंदर अब देखो इसका एक मोल, एक मोल का मास निकाल लो तो 12 into one plus sixteen into two which is equal to forty four gram. तो एक मोल या 44 ग्राम, यहां पे आ जाओ five by two into mass of one mole, तो five by two into one mole का मास 32, तो ये आ गया 16, तो 80 ग्राम by 44 gram, sorry 1 mole of C two H two है, sorry 1 mole of C two H two. अगर हम इसका मास निकालते हैं तो एक कार्बन का मास 12, कितनी कार्बन है 2, प्लस एक हाइड्रोजन का मास 1, कितनी हाइड्रोजन है 2, तो 24 प्लस 2 ये कितना आ जाएगा 26 ग्राम। तो 26 ग्राम एसिटिलीन 80 ग्राम ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेगा। और यहां पे आ जाओ 2 मोल ऑफ CO2, तो 2 इंटू मास ऑफ 1 मोल, तो 2 इंटू फोर्टी फोर, एक मोल का मास अभी हमने काउंट किया था, इसका कितना आता है 44, तो ये आ जाएगा 88 ग्राम, ठीक है। 1 मोल ऑफ वाटर, वाटर के 1 मोल का मास कितना आता है 18 ग्राम। तो ये एक स्टोइचियोमेट्री बन रही है, एक स्टोइचियोमेट्री ये बन रही है। अब क्वेश्चन जो है उसने क्वेश्चन हमारे को पूछा हुआ है किसमें, वॉल्यूम में। हम क्या करेंगे अब इस कंसंट्रेशन टर्म्स को वॉल्यूम की स्टोइचियोमेट्री में कन्वर्ट करेंगे। तो देखो एक मोल का वॉल्यूम कितना होता है 22,400 centimetre cube at S T P, 22,400 centimetre cube at S T P. अब देखो यहां पे कितने मोल हैं, फाइव बाई टू, तो five by two into volume of 1 mole, तो फाइव बाई टू इंटू बाईस हजार चार सौ सेंटीमीटर क्यूब, ग्यारह हजार दो सौ, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा 56,000 सेंटीमीटर। तो ये भाई हमारे पास आ गया 56,000 सेंटीमीटर क्यूब। इसके बाद आ जाओ CO2 पे, तो 2 into volume of 1 mole, तो two into twenty four thousand centimetre cube, तो ये आ जाएगा forty four thousand eight hundred centimetre cube. तो ये हमारे पास क्या बन गया, वॉल्यूम रिलेशन। अब आप क्वेश्चन को पढ़ो वापस से, देखो क्वेश्चन की स्टेटमेंट में वो हमारे को ये कह रहा है what volume of oxygen at STP is required. इसका मतलब है कि इसका वॉल्यूम पूछ रहा है वो कितना लगेगा अगर हमें 200 सेंटीमीटर क्यूब एसिटिलीन का कंप्लीट कंबशन करना है, ठीक है। तो वो हमारे से पूछ रहा है कि ऑक्सीजन कितना लगेगा भाई अगर हमें 200 सेंटीमीटर क्यूब एसिटिलीन पूरा रिएक्ट कराना है। तो अब हमें रिलेशन किस में चाहिए, एसिटिलीन में और ऑक्सीजन में। तो देखो स्टेटमेंट कैसे बन सकती है कि भाई 22,400, यहां देखो इन दोनों में रिलेशन क्या है, 22,400 और 56,000। तो 22,400 सेंटीमीटर क्यूब एसिटिलीन रिएक्ट करता है 56,000 सेंटीमीटर क्यूब ऑफ ऑक्सीजन के साथ। तो फिर 1 centimetre cube acetylene completely react करेगा 56,000 अपॉन 22,400 सेंटीमीटर क्यूब। और फिर देखो कितने एसिटिलीन का कंप्लीट कंबशन कराना है, 200 सेंटीमीटर क्यूब का। तो 200 सेंटीमीटर क्यूब का अगर हमें कंप्लीट कंबशन करना है तो वॉल्यूम लगेगा 56,000 डिवाइडेड बाय 22,400 इंटू में 200 centimetre cube of oxygen is required. तो ये वो ऑक्सीजन आ जाएगी जो रिक्वायर्ड है किसके लिए, 200 सेंटीमीटर क्यूब ऑफ एसिटिलीन के लिए। आप इसको सोल्व कर सकते हो, तो ये दो जीरो से दो जीरो कट हो जाएंगे, ठीक है। इसको कट कर लेना 100, तो ये 112, फिर ये 50, फिर ये 56, तो ये आ गया 10, 10 और 50, तो कितना आ जाएगा 500 centimetre cube of O2 is required. तो भाई जो हमारा पहला क्वेश्चन था उसका तो आंसर जो है वो हमारे पास ये बन रहा होगा। अब इसके बाद वो इसी क्वेश्चन में हमारे को ये पूछ रहा है कि what would be the volume of CO2 formed, भाई CO2 कितना बनेगा। तो अब देखो, अब एसिटिलीन कितना है हमारे पास, एसिटिलीन उसने दे रखा है 200 सेंटीमीटर क्यूब। तो पहले स्टैंडर्ड केस देखते हैं कि एसिटिलीन के एक मोल से CO2 के कितने बन रहे हैं, 2 मोल। तो अब हम ये लिख सकते हैं आगे एसिटिलीन के लिए कि भाई 22,400 सेंटीमीटर क्यूब एसिटिलीन से ऑक्सीजन CO2 कितनी बन रही है? 44,800 सेंटीमीटर क्यूब। भाई 22,400 सेंटीमीटर क्यूब एसिटिलीन से 44,800 सेंटीमीटर क्यूब क्या बन रहा है? ऑफ CO2। ठीक है भाई, अब इसके बाद फिर एक सेंटीमीटर क्यूब से निकाल लो। 44,800 divided by 22,400 centimetre cube of CO2। अब इसके बाद एसिटिलीन दे कितना रखा है? 200 सेंटीमीटर क्यूब। तो 200 सेंटीमीटर क्यूब से जो एसिटिलीन बनेगा वो 44,800 डिवाइडेड बाय 22,400 इंटू में 200 सेंटीमीटर क्यूब ऑफ CO2। तो भाई अब आप इसको सोल्व कर सकते हो, ये 2 पे कट होगा तो ये आ जाएगा 400 सेंटीमीटर क्यूब ऑफ CO2 formed. तो हमारे पास CO2 कितनी बनेगी? 400 सेंटीमीटर क्यूब। अब ये तो था आपको पूरा डिराइव करके दिखाना है। अब आप दिमाग में सोच के देखो कि एसिटिलीन और CO2 में रेशो कितना है। एसिटिलीन और CO2 के अंदर जो रेशो है वो वन रेशो टू का है। भाई इसका एक मोल टूटेगा तो इसके दो मोल बनेंगे। तो अब आप सोच के देखो, अगर इसका 200 सेंटीमीटर क्यूब टूटेगा तो इसका कितना बनना चाहिए? 400 सेंटीमीटर क्यूब। साफ आंसर आ सकता है सीधा। आपको जस्ट कंसेप्ट को समझना है कि इसका एक मोल टूटता है, इसके दो मोल बनते हैं। तो भाई इसका अगर 200 सेंटीमीटर क्यूब टूट रहा है तो इसका कितना बनेगा? 400 सेंटीमीटर क्यूब, और वही आपका आंसर है। फिर आप C2H2 और O2 में रिलेशन देखो, क्या रेशो है? वन रेशो फाइव बाई टू। तो इसका अगर 200 सेंटीमीटर क्यूब टूटेगा तो इसका कितना बनेगा? Five by two into two hundred. दोनों में रेशो क्या है? सी, सी टू एच टू और ओ टू में रेशो क्या है? One ratio five by two. ये तो रेशो है एसिटिलीन का और ये रेशो किसका है? ऑक्सीजन का। तो भाई अगर ये 200 सेंटीमीटर क्यूब टूट रहा है तो ये कितना बनना चाहिए? दोनों को 200 से मल्टीप्लाई कर दो तो क्या आ जाएगा? 200 रेशो 500। तो भाई जब ये 200 सेंटीमीटर क्यूब टूट रहा होगा तो ऑक्सीजन कितना बढ़ना चाहिए? 500 सेंटीमीटर क्यूब। ठीक है, तो आप जब क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे धीरे धीरे तो आपको खुद से समझ में आएगा कि आपको क्वेश्चन को इतना लेंथी करना ही नहीं है। आप डायरेक्टली ऐसे भी सोल्व कर सकते हो कि इन दोनों में जो रिलेशन है वो क्या है, वन रेशो फाइव बाई टू का। किसका रेशो है? मोल का। भाई इतने इसके एक मोल से इसके पाँच बटे दो मोल लगते हैं। तो भाई इसका अगर वॉल्यूम 200 है तो इसको अगर 200 से मल्टीप्लाई कर रहे हो तो इसको भी करोगे तो रेशो क्या आ जाएगा? 200 रेशो 500। तो भाई इसका 200 सेंटीमीटर क्यूब टूट रहा है तो इसका कितना चाहिए? 500 सेंटीमीटर क्यूब चाहिए। ठीक है बच्चों, तो इसके बाद देखो एक हम नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई कर।